हेलो नमस्कार सभी को, मैं कृष्ण कुमार एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel First Sight Education पे स्वागत करता हूं। साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा CET exam के बारे में। देखिए भाई, सीईटी को लेकर आज के न्यूज़पेपर में क्या खबर आई है कि फर्जी परीक्षार्थियों का परिणाम होगा रद्द, परिणाम में रोल नंबर के आगे लिखा आएगा रिजेक्ट। भाई पहले नियुक्ति के समय पकड़ा जाता था भाई फर्जीवाड़ा, यानी कि भाई हरियाणा सरकार और HSSC दोनों मिलकर भाई कहीं ना कहीं भाई पेपर के अंदर कोई गड़बड़ी ना हो, पेपर लीक ना हो और जो किसी कैंडिडेट के साथ में कोई फर्जी कैंडिडेट ना बैठे, इसको लेकर भाई आपकी पूरी तैयारियां चल रही हैं। तो पूरी तैयारियां क्या हैं उस, उससे पहले साथियों बात कर लेते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और बिना टेस्ट सीरीज के कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक्यूरेसी के मामले में हो चाहे स्पीड के मामले में हो तो आप पीछे रह जाते हैं। इसलिए आज ही Testbook की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, जिसमें आपको 600 प्लस एग्जाम की टेस्ट सीरीज मिलती है। चाहे आपका HSSC का एग्जाम हो, HSSC का हो, CET का एग्जाम हो, चाहे आपके टीचिंग के एग्जाम हो, चाहे रेलवे का हो, बैंकिंग का हो, यानी कि किसी भी एग्जाम की आप वहां पर टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। साथ में आपको डिस्कशन और उनके सॉल्यूशन भी मिलेंगे। भाई आपका इसमें प्राइस क्या रहता है, कुछ प्राइस नहीं है भाई। देखिए भाई अगर देखा जाए तो एक दिन का एक रुपये रहता है, यानी कि आज ही आपको मिल रही है तीन सौ पिचहत्तर रुपये में। भाई तीन सौ पिचहत्तर रुपये में आपको भाई ये टेस्ट सीरीज मिल रही है, जो पहले कहीं ना कहीं पाँच सौ रुपये की एक साल में होती थी। तो इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आज ही Testbook की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए। साथ में ये जो हमारा कोड भी है भाई कैपिटल एफ एस सी, इसको अगर यूज करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। कहीं ना कहीं ये आपको भाई थ्री फिफ्टी के अराउंड मिल जाएगी, तीन सौ पचास रुपये में आपको भाई ये टेस्ट सीरीज एक साल के लिए मिल जाएगी। कोई भी एग्जाम आप उसमें आप दे सकते हैं। आइए बात कर लेते हैं खबर में। भाई खबर यह है कि भाई फर्जी परीक्षार्थियों का परिणाम होगा रद्द। देखिए भाई जो आपके HSSC है वो लगातार तैयारियां कर रहा है कि भाई कहीं ना कहीं बायोमेट्रिक होना चाहिए, फेशियल एक्सप्रेशन होना चाहिए, फिर आधार कार्ड के साथ उसकी मैचिंग होनी चाहिए, और जब वो कैंडिडेट जॉब करेगा उस टाइम पर भी आधार कार्ड और जिस कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है दोनों की मैचिंग होनी चाहिए। यानी कि चार स्टेज की प्रोसेस है, कहीं ना कहीं फर्जीवाड़ा उसमें पकड़ा जाएगा। लेकिन अगर फर्जीवाड़ा पेपर से पहले ही पकड़ा जाता है तो पेपर को रद्द ही कर दिया जाएगा। देखिए क्या खबर है, संयुक्त पात्रता परीक्षा CET में फर्जीवाड़ा रोकने के लिए हरियाणा सरकार और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने फुल प्रूफ प्लान तैयार कर लिया है। दूसरों से परीक्षा दिलाने वाले अभ्यर्थी को का परिणाम रद्द कर दिया जाएगा। आधार कार्ड, वीडियोग्राफी आदि तकनीक से फर्जी परीक्षार्थी की पहचान होगी और पेपर बिना चेक किए ही रिजेक्ट की श्रेणी में डाला जाएगा। पेपर चेक नहीं किया जाएगा भाई, सीधा रिजेक्ट डाल दिया जाएगा। और परिणाम में रोल नंबर के आगे जो परिणाम आएगा उसके अंदर रिजेक्ट लिखा आएगा, यानी कि इसने फर्जीवाड़ा किया है। फर्जीवाड़ा करने वालों पर कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। पहले परिणाम के बाद नियुक्ति के समय बायोमेट्रिक निशान मिलाने के समय फर्जीवाड़ा सामने आता था। पहले क्या होता था, लास्ट में आता था, लेकिन अब क्या है, अब पहले ही फर्जीवाड़े को पकड़ लिया जाएगा और उसका पेपर चेक नहीं किया जाएगा। चेयरमैन साहब क्या कर रहे हैं उनकी भी सुन लेते हैं भाई। अब कोई फर्जी परीक्षा नहीं दे पाएगा, अगर कोई ऐसा करता है तो उसका परिणाम रद्द कर दिया जाएगा। परीक्षा के दौरान केंद्रों पर किसी भी प्रकार का हंगामा न हो और परीक्षा बाधित न हो, इसके लिए फर्जी व्यक्ति का परिणाम ही रद्द करने का फैसला लिया गया है, ये चेयरमैन साहब कह रहे हैं। फुल प्रूफ प्लान क्या है, परीक्षार्थी तो परीक्षा केंद्र के अंदर जाने से पहले चार चरणों से गुजरना होगा। बायोमेट्रिक होगी, फेशियल स्कैनिंग होगी, इरिस की स्कैनिंग होगी और आधार कार्ड का मिलान शामिल है भाई। इस पूरी प्रक्रिया और परीक्षा के दौरान पूरी वीडियोग्राफी होगी, ये पहले भी चलती थी, लेकिन चार स्टेज का जो प्लान है वो अब की बार ही तैयार किया गया है। पेपर कब है भाई, पाँच और छः नवंबर को भाई। बत्तीस हज़ार पदों के लिए ग्रुप सी के लिए पेपर है। ग्यारह लाख चालीस हज़ार कैंडिडेट टोटल हैं भाई। और अगर कोई दूसरे कैंडिडेट से परीक्षा दिलाते हैं तो भाई उसको लेकर ये निर्णय तैयार किए गए हैं। तो ये आपकी खबर थी भाई, पेपर की तैयारी कर लीजिए, कहीं ना कहीं डेढ़ महीना ही पेपर का आपका रहता है, उसके बाद आपका एग्जाम हो जाएगा। ठीक है भाई, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भाई। धन्यवाद।